Monsoon की सुस्ती और शुष्क मौसम के बीच रविवार और सोमवार को एक बार फिर दिल्ली में हल्की बारिश हो सकती है। भारतीय मौसम विज्ञान विभाग ने इन दोनों ही दिनों के लिए येलो अलर्ट भी जारी कर दिया है। इससे पूर्व शनिवार तक बादल तो कमोबेश रोज ही छाए रहेंगे, लेकिन बूंदाबांदी के अलावा और कोई संभावना नहीं है। इससे पहले मंगलवार को भी गर्मी के तेवर अपेक्षाकृत ढीले ही रहे। दिन भर बादलों और सूरज के बीच लुका छिपी भी चलती रही। अधिकतम तापमान सामान्य से तीन डिग्री अधिक पैंतीस दशमलव सात डिग्री सेल्सियस, जबकि न्यूनतम तापमान तीन डिग्री अधिक छब्बीस दशमलव तीन डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। वहीं हवा में नमी का स्तर बासठ से नवासी फीसद रहा। मौसम विभाग के मुताबिक बुधवार को भी बादल छाए रहेंगे, लेकिन बारिश होने के आसार नहीं है। अधिकतम तापमान पैंतीस और न्यूनतम तापमान पच्चीस डिग्री सेल्सियस रह सकता है। मौसम का यह स्वरूप कमोबेश दो अक्टूबर तक बना रहेगा। इसी दौरान कभी कभार बूंदाबांदी हो जाए तो हो जाए, इससे अधिक कोई संभावना नहीं है। तीन और चार अक्टूबर को हल्की बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने दो अक्टूबर तक के लिए ग्रीन, जबकि तीन और चार अक्टूबर के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। वहीं तेलंगाना और इससे जुड़े मराठवाड़ा और विदर्भ पर बने डिप्रेशन से अब पश्चिमी दिशा की ओर बढ़ने की संभावना है। वहीं गुजरात में मौसम विभाग की सूरत में भारी बारिश की भविष्यवाणी के बाद उकाई डैम से पानी छोड़ा गया। महाराष्ट्र में भारी बारिश की वजह से गोदावरी नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है, जिसकी वजह से नासिक के कई इलाके जलमग्न हो गए हैं। वहीं मुंबई सहित राज्य के कई हिस्सों में गुलाब तूफान का असर दिखाई दे रहा है। यवतमाल में बस बह जाने से तीन यात्रियों की मौत हो गई और ड्राइवर के लापता होने की खबर है। गुलाब तूफान का असर मुंबई सहित महाराष्ट्र के अन्य हिस्सों में दिखाई दे रहा है। दूसरी ओर मराठवाड़ा में लगातार हो रही तेज बारिश के कारण पिछले अड़तालीस घंटों में दस लोग मारे गए एवं दो सौ से ज्यादा पशु बह गए। यवतमाल में एक बस बह जाने से तीन यात्रियों की मौत हो गई, जबकि बस का ड्राइवर लापता है। मौसम विभाग ने अगले चौबीस घंटे ऐसे ही बारिश होने की आशंका जताई है महाराष्ट्र के अंदर। Bureau report, Market Times T V.